बारत में क्रोना वायरेस का नया वेरेंट ओमिक्रॉन तेजगती से पैर पसार रहा है इस वारेस ने कई राज्यों को अपनी चपेट में लिया हुआ है जिससे कई राज्यों नाइट कर्फ्यू लगाया है और विदेशों से आने वालो पर पैनी नजर रखे हुए है इसी बीच केरल में नय वेरेंट के 45 मरीज सामने आए हैं जिसके बाद राज्यों में संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर 152 हो गई है इस बात की जानकारी केरल के स्वास्विभाग ने दी है स्वास्विभाग द्वारा जारी आंक्डों के मताविख केरल में करुना वायरे संक्रमित के 2802 नए मामले सामने आए हैं राज्य में नए मामले सामने आने के बाद संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर 52,43,289 हो गई है वहीं महमारी से 78 और लोगों की मौत होने के बाद मृतकों की संख्या बढ़कर 48,113 हो गई है राज में 78 लोगों की मौत में से 12 लोगों की मौत पिछले कुछ दिनों में हुई है एक अधिकारिक प्रिस्विग्यप्ति के नुसार शनीवार सी 2606 और लोगों के संक्रमणमुक्त होने के बाद कुल स्वस्त हुए लोगों की संख्या बढ़कर 51,84,587 हो गई है वहीं अब 19,021 मरीजों का उपचार चल रहा है देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें